आज मैं फिर से बहुती कमाल के कीचन के ट्रिक एंड टिप्स लेके आई हूँ जो आप लोगों के साथ सेयर करने वाली हूँ तो उमीद करती हूँ कि आज की वीडियो भी अच्छी और यूजफुल जरूर से लगेगी वीडियो को एंड तक जरूर से देखियेगा क्योंकि कमाल के टिप्स है जो हमारे डेली के रूटिन में काम आने वाले हैं जो हमारे कीचन के काम को और आसान और बहतर बनाने वाले हैं नमस्कार दोस्तों, आपका सबकत है तुरुष्टी का कीचन्स में तो आज की फर्स्ट टिप्स टमाटर को लेके हैं, जब भी हम हमारे घर पर टमाटर लाते हैं, तो इसको हम क्या करते हैं, फ्रीज के अंदर रख देते हैं, और चार-पांच दिन के अंदर अगर हम यूज में नहीं लेते हैं, तो ये टमाटर खराब होने लग जाते हैं, बिल्कुल फ्रेस और पके-पके तमाटर हमें इसमें डालने हैं, सारे अपदर ये थैले को अच्छे से कवर कर देंगे, ये देखिये इस तरिके से, इस थेली के अंदर बिल्कुल भी हवा नहीं रहने चाहिए और अब हम एक कैंटिनर लेंगे और उसके अंदर ये थेले डाल देते हैं और अब हम इसको फ्रीज में रख देते हैं तो फ्रीज में रखने के बाद 10-15 दिन तक बिल्कुल टमाटर फ्रेस रहेंगे जब हमारा मन करें तब हम यूज में ले सकते हैं नेक्स्ट ट्रिप हमारी मीर्स को लेके हैं कि जब भी हम मीर्स लेते हैं इसको हम कैसे श्टोर करें तो मीर्स को लंबे टाइम तक श्टोर करने के लिए क्या करेंगे मैंने यहां पर मिर्च को अच्छे से दोली है और अब इसके जो पीछे की डंठल होते हैं हम इसको हटा देते हैं एक एक करके सारी डंठल हटा देंगे डंठल हटाने से मिर्च लंबे टाइम तक चलती है यहां पर हमने सारी डंठल हटा दिया है एक एक करके और अब हम लेंगे एक कैंटिनर और इस कैंटिनर के अंदर हम ये सारी मिर्ष डाल देते हैं और इसके उपर हम क्या करेंगे इसका डखकन लगा देंगे अच्छे से जो डखकन इसके अच्छे से कमर हो वहीं लगाना है तो ये देखिए और अब इसको हम फ्रेज में रख देती हैं ये भी बिल्कुल फ्रेज रहेंगी I hope कि ये टिप आपको पसंद आई है अगर फ्रेज टिप पसंद आई है तो कॉमेट करके जरूर बताईएगा नेक्स टिप हमारी केलों को लेकर है कि केले को 4-5 दिन के लिए फ्रेज कैसे रखें जैसा कि हम केला लाते हैं तो इनको हम डंठल से एक-एक केला हटा लेंगे और अब हम लेंगे एक न्यूज पेपर अगर आपके पास न्यूज पेपर है तो बहुत अच्छी बात है वरना आप इसकी जगें सिलवर पेपर या फिर टीशी पेपर भी ले सकती हो फिर हम केले को इस तरीके से फ़ॉजे कर देंगे जहांसे उसकी डंठल स्टार्ट होती है वाँसे इस पेपर से फॉल्ड करके हम रख लेंगे तो सारे केलों को हमें एक एक करके इसी तरीके से रखना है जिससे क्या होगा केले हमारे लंबे टाइम तक खराब नहीं होगे मतलब चार से पांच दिन तक ये बिल्कुल भी खराब नहीं होगे और ऐसे के ऐसे ही हमें मिल जाएंगे आई होब कि ये टिप भी आपको बहुँ जादा पसंद आई है नेक्स टिप हमारे करी पतों को लेके है कि करी पते को लंबे टाइम तक एसे श्टोर करके रखे जिससे बिल्कुल भी खराब नहीं हो तो यहाँ पर हम एक डिबा लेंगे और इस डिबे के अंदर हम ये करी पते डाल देते हैं इस टिबे के अंदर करी पते डालने से क्या होता है फ्रेंट्स ये लंबे टाइम तक चलता है और बिल्कुल हमें फ्रेस मिलेगा ये सुके गे भी नहीं इसके अंदर बिल्कुल जैसे हमने तोड के रखे है वेसे ही मि कि हमारे गर में टीफन बोक्स हम डेली में यूज लेते हैं तो जब हम इसमें रोटियां रखती है ना तो सब से जो निचे की रोटियां वोती है वो बिलकुल खराब हो जाती है यानि उसमें नमी आ जाती है तो ये नमी ना आये उससे बचाने के लिए हम आज क्या करेंगे इस तरीके से एक newspaper लेंगे और इसको Stephen के सबसे निचे रखेंगे newspaper को और उसके ऊपर हम लगाएंगे cotton का कपड़ा यह देखिए सिलाई करके यहां मैंने इस तरीके से यह रोटियों के लिए बनाया है तो यहां पर मैं इसको लगा देती हूँ उपर से हम रख देंगे इस पर रोटियां रोटी चपाती प्रांठा कुछ भी हम रख सकते हैं इसमें तो यह देखिए फ्रेंट्स जैसे हम रखेंगे न ठीक हमें वेसे ही मिल जाएगी और इसके ऊपर हम एक कोटन का कपड़ा और लगा देते हैं जिससे क्या होगा हमारी रोटी बिल्कुल फ्रेस और गरम मिलेगी और यह नियूज पेपर की वज़य से जो नीचे की रोटी है न वो भी खराब नहीं होगी आई होग कि ये टिप भी आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आई है अगर वीडियो थोड़ी से भी पसंद आई तो लाइक जरूर कीजिएगा नेक्स टिप हमारी केले की छिलकों को लेकर है कि जब भी हम केला लाते हैं घर में तो इसके छिलके फैंक देते हैं तो इससे आज मैं आपको गेस साफ करना बताऊंगी बहुत ही अच्छे सी और क्लिन हो जाएगा आप देखिएगा तो यहाँ पर यह मैंने छिलका लिया है और इसको इस तरीके से गेस पर अच्छे से रगडेंगे तो जितने भी गेस पर गंदगी होगी ना जैसे तेल के छिंटे कुछ भी ओय लगा हो तो यह बिल्कुल साफ कर देगा और गेस बिल्कुल चमक मारने लग जाएगा इस तरीके से रगडने से तो हम क्या करेंगे इ अगर यह वीडियो पसंद आए तिस वीडियो को लाइक, सेर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा नेक्स्ट टीप हमारी मसाले दाने को लेकर है, देखिए यहां पर यह कितने गंदी हो गई है, हम इसको डेली में यूज में लेते हैं, और जब भी हम यूज में लेते हैं, कई वाज क्या होता है, जल्द बाजी में हमारा मसाला इसके नीचे गिर जाता है, और ऐसे इकठा हो लेते हैं इस तरीके से और अब हम यहां पर क्या लेंगे एकpendables को कर लेते हैं तो यहां पर मैंने यह double 까 10 पर लिया आप मैंने इसको सिंगल भी ले सकते हो तो यहां पर इसके साइज का मैंने फोल्ड पर करके इसके अंदर इस तरीके मुझे इसे इसा करने से जरूथ होगी आफिर जलदबाजी होगी तो अगर नीचे गीर भी जाएगा तो हम इसको ऐसे अच्रे mr. या फिर